हेलो फ्रेंड, कैसा है सब लोग? तो चलिए फ्रेंड, आज की वीडियो में बात करेंगे क्लास एलेवेंथ जिसका कंप्यूटर साइंस है। ये जो होगा ये क्लास एलेवेंथ का होगा, ठीक है, और कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट है। जैसे यहाँ देख पा रहे हैं स्क्रीन पे कि सेट वन है यहाँ पे, और फुल मार्क्स कितना होगा आपका, फोर्टी होगा, यानी चालीस क्वेश्चन होगा। वो भी क्या होगा आपका, एमसीक्यू होगा। कौन होगा? एमसीक्यू होगा, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा। टाइम आपको एक घंटा दिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ से लिखा हुआ है कि ऑल क्वेश्चन आल कंपलसरी, जो क्वेश्चन जितना चालीस क्वेश्चन है, चालीस के चालीस क्वेश्चन के जवाब आपको देने होंगे। आपको चूज करके जो तो सही होगा उसमें आपको क्या करना है, ओ एम आर सीट में फिल करनी है, राइट करना है, ठीक है, भरना है। और अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, यानी मैसेज कर सकते हैं। और इसका पीडीएफ जो है डिस्क्रिप्शन के लिंक में डाल दूंगा, आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर ग्रुप में भी ऐड हो सकते हैं, या फिर टेलीग्राम में भी आप ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम बिना देरी किए हम वीडियो का हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे दिया गया है कि एक नंबर क्वेश्चन में कि फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर, यानी फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में किस चीज़ का इस्तेमाल किया गया था, जो सीपीयू में जो किया गया था, यानी हार्डवेयर के रूप में किसका इस्तेमाल किया गया था। ऑप्शन नंबर वन दिया गया है कि stored program in the memory of the computer, या were built in nineteenth century, या फिर used vacuum tube instead of switch and relays, या ऑल ऑफ this. देखिए जो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर था, हमने आप लोगों को पढ़ाया भी होगा या फिर कहीं भी आप लोगों ने क्लास किया होगा, वहाँ आपको बताया होगा कि जनरेशन ऑफ जो कंप्यूटर थी उसके बारे में जो डिस्कस किया होगा कि टोटल जो जनरेशन है आपका पांच जनरेशन आपके किताब के मुताबिक दिया गया है, किताब में दिया गया है फिफ्थ जनरेशन, पांच जनरेशन तक कंप्यूटर। हालांकि बहुत आ गया है इलेवन ट्वेल्व, ठीक है, इलेवन जनरेशन, लेकिन यहाँ आपके किताब के अकॉर्डिंग पांच जनरेशन है। तो फर्स्ट जनरेशन जो कंप्यूटर था जो उसमें इस्तेमाल किया गया था वैक्यूम ट्यूब का, ठीक है। और सेकेंड जनरेशन में जो इस्तेमाल किया गया था सीपीयू में, उसमें किया गया था ट्रांजिस्टर का। और थर्ड जनरेशन जो किया गया था उसमें किया गया था आपका आईसी का, इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है। तो ज़्यादातर इसी तीनों में से क्वेश्चन आपको पूछता है, वो जो दो जनरेशन है वो ज़्यादातर पूछता नहीं एग्जाम में, इसीलिए हमने हम आपको यही तीन के बारे में डिस्कस कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पूछा है कि फर्स्ट जनरेशन, जो फर्स्ट जनरेशन में किसका इस्तेमाल किया गया था, वैक्यूम ट्यूब का। तो देखो तीन नंबर में दिया गया कि यूज वैक्यूम ट्यूब, नहीं तो आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, तीन नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नंबर दो की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया गया है कि the brain of the computer is the, यानी ब्रेन ऑफ कंप्यूटर किसको बोलते हैं? क्या कंट्रोल यूनिट को बोलते हैं, ए एल यू को बोलते हैं, सी पी यू को बोलते हैं, फिर ऑल ऑफ this बोलते हैं। देखिए सी पी यू का ही ये दो भाग है। देखिए सी पी यू का जो भाग होती है वो तीन होता है। पहला होता है आपका ए एल यू, क्या होता है? ए एल यू होता है। दूसरा होता है आपका सी यू और तीसरा होता है आपका एम यू। यानी ए एल यू का मतलब हो गया arithmetic logic unit, arithmetic logic unit. दूसरा होता है कंट्रोल यूनिट, तीसरा होता है आपका मेमोरी यूनिट। तो यहाँ पूछा है कि ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, तो ब्रेन ऑफ कंप्यूटर जो है वो, वो आपका कौन सा हो जाएगा? आपका तीन नंबर हो जाएगा, यानी सी पी यू हो जाएगा। ठीक है, चलिए तीन नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन में पूछा है कि raw fact and figure are called. देखिए raw fact and figure are called data होता है। क्या होता है? डेटा। क्वेश्चन अगर कोई आपको सब्जेक्टिव में कोई अगर क्वेश्चन कर दे कि डेटा क्या होता है तो बोल दीजिएगा बेझिझक कि data, raw fact and figure are called data. तो आंसर कौन सा हो जाएगा? तीन का तीन नंबर आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए चौथी नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Cray X M P fourteen is, यानी कि ये क्या, कौन सा कंप्यूटर, ये कंप्यूटर है। ठीक है, एक्स एम पी चौदह इज क्या है? ये कंप्यूटर है। तो क्रे इस टाइप जितना कंप्यूटर होता है ये सब कौन सा होता है? आपका सुपर कंप्यूटर होता है। कौन सा होता है? सुपर कंप्यूटर होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दिया गया है आपके स्क्रीन पे कि which of the following is an operating system software. कहता है इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर है? क्या एम एस डस है या यूनिक्स है या दोनों है या नन ऑफ this है। देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम जो सॉफ्टवेयर होती है, देखिए सबसे पहले आप समझिए कि सॉफ्टवेयर जो होती है वो थ्री टाइप का होता है। कितना टाइप का होता है? थ्री टाइप का होता है। कौन कौन होता है? पहला होता है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा होता है आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और तीसरा होता है आपका यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत जो एग्जांपल आती है वो होता है आपका, पहला तो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हो जाएगा, आपका कंपाइलर हो जाएगा, आपका इंटरप्रेटर हो जाएगा। तो ये सब क्या होता है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आता है। ठीक है, दूसरा होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंदर आपको देखने को मिलेगी M S Word, M S Excel, PowerPoint, ठीक है, टैली हो गया, फोटोशॉप हो गया, पेज मेकर हो गया। मतलब जितना भी ऐप है यानी एप्लीकेशन है वो टोटल कौन सा होता है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आता है, जो बाहर से हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं। ठीक है, जैसे पेंट हो गया, नोटपैड हो गया, सब क्या है? सॉफ्टवेयर है। ठीक है, और तीसरा जो होता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर होती है जो कि कंप्यूटर की कार्य क्षमता को क्या करते हैं? बढ़ाता है। जैसे कि मान लीजिए कंप्यूटर चला रहे हैं, चलाते चलाते आपके कंप्यूटर में क्या हो जाएगी? वायरस आ जाती है। तो उस वायरस को ख़त्म करने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं? एंटीवायरस का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो ये यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल आपका एंटीवायरस हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ जो पूछा है, यहाँ ऑपरेटिंग सिस्टम पूछा है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो किस टाइप का सॉफ्टवेयर है, कौन सा सॉफ्टवेयर है? तो इनमें एम एस डस भी है, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है D O S disk operating system, तो ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, नहीं यूनिक्स है तो ये भी यूनिक्स दिया गया है, तो ये दोनों क्या आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो आंसर हो जाएगा आपका थ्री नंबर, कौन सा हो जाएगा? थ्री नंबर हो जाएगा, ठीक है। इसमें पूछा था कि इनमें कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है, एम एस डस भी है और यूनिक्स भी है, क्लियर। चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which one of these is a hardware, कहता है कि इनमें से कौन सा एक हार्डवेयर है, क्या इंटीग्रेटेड सर्किट है या फिर प्रोसीड्योर फॉर इनपुटिंग डेटा है या फिर कंपाइलर है या फिर फोर्ट्रान है। देखिए ये जो कंपाइलर है ये तो आपका सॉफ्टवेयर है, फोर्ट्रॉन ये भी एक तरह का सॉफ्टवेयर है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो बोलते हैं फोर्ट्रान, नहीं तो इंटीग्रेटेड सर्किट जो होती है जिसको हम लोग आईसी बोलते हैं, ये थर्ड जनरेशन में इस्तेमाल किया गया था सीपीयू में, तो ये एक तरह का हार्डवेयर है। क्या है ये? आपका हार्डवेयर है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा आपका? एक नंबर आंसर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कहता है the complete sequence of binary number, one double zero है, वन जीरो वन है, वन वन जीरो है, फिर डॉट डॉट है, फिर डॉट डॉट है, इस कौन सा होगा? क्या वन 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 होगा या वन जीरो वन होगा या one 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 comma zero zero one होगा या सेवन एट होगा या फिर one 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 zero zero. देखिए एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, इस तरह अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल जाए तो ये जो अभी दिया गया है ये फिलहाल अभी ये बाइनरी नंबर में दिया गया, किसमें दिया गया है? बाइनरी मशीन लैंग्वेज नहीं, बाइनरी नंबर में दिया गया है। तो वन डबल जीरो जो होता है तो ये आपका किसका होता है? तो ये देखिए वन डबल जीरो का अगर चेक करना है कैसे हम लोग निकालते हैं, तो वन यहाँ लिख दीजिए, फिर यहाँ ज़ीरो लिख दीजिए, फिर यहाँ ज़ीरो लिख दीजिए, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई कितना से कर दीजिए? टू से कर दीजिए। इसको भी मल्टीप्लाई कितना से कर दीजिए? टू से कर दीजिए। और इसको ये मल्टीप्लाई कितना से कर दीजिए? टू से कर दीजिए। जहाँ जहाँ टू लगा है वहाँ पावर के रूप में ज़ीरो लिख दीजिए, उसके बाद वन लिख दीजिए, टू लिख दीजिए। इसके बीच में क्या है? प्लस है। क्या है इसके बीच में? प्लस है। तो अब टू इंटू टू पर पावर टू इक्वल टू कितना होता है? फोर होता है, ठीक है। तो इसका टू पे power one equal to two और two into zero equal to zero plus two पे power zero equal to one, one Guna zero equal to zero. तो इसका कितना हो जाएगा आपका? चार निकला। तो इसका यानी कितना निकला इसका? इसका आपका वन जीरो जीरो का कितना होता है आपका? चार होता है, ठीक है। अब देखते हैं वन जीरो वन का, तो वन जीरो वन इसको मल्टीप्लाई कीजिए कितना से? टू से। इसको ये मल्टीप्लाई कितना से कीजिए? टू से। इसको ये मल्टीप्लाई कितना से कीजिए? टू से। इसके ऊपर पावर लगा दीजिए जीरो वन टू, तो two into two equal to कितना होता है? फोर होता है, ठीक है। इसका तो जीरो है तो सीधी सीधी बात है जाएगा। टू पे power zero equal to one, one Guna one equal to one, तो इसका कितना निकला? फाइव निकला। कितना निकला? फाइव, यानी इसका कितना निकला आपका? ई ठोका निकला आपका फाइव निकला, ठीक है। अब नेक्स्ट वाले का देखते कितना होता है, वन वन जीरो का, वन वन जीरो का कितना होता है, तो इसको भी अगर मल्टीप्लाई कीजिएगा तो इसका निकल जाएगा आपका कितना? सिक्स निकल जाएगा। कितना निकलेगा इसका? सिक्स, यानी चार पाँच छः। तो इसका मतलब आगे होना चाहिए सात, दूसरा होना चाहिए आठ, तो ये तो होगा नहीं पहले।
चलिए हम चार नंबर को ट्राई करते हैं, वन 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 को। कि, किसको करते हैं, वन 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 को। तो यहाँ लिखते हैं वन, यहाँ भी लिखते हैं वन, यहाँ भी लिखते हैं वन। तो इसको मल्टीप्लाई कीजिए टू से, इसको ये मल्टीप्लाई कीजिए टू से, और इसको ये मल्टीप्लाई कीजिए टू से। तो टू पे पावर ज़ीरो, इसमें वन, इसमें टू, तो two into two equal to four, ठीक है। इसमें टू पे power one equal to two into two, two, इसका कितना हो जाएगा, टू पे पावर ज़ीरो, तो इसका मतलब वन, वन गुना वन इंटू वन, तो चार दो छः और एक कितना हुआ, सात हुआ, नहीं। तो इसका मतलब कौन सा हो जाएगा आपका, चार नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी टाइप से आपको एग्जाम में निकालनी है, ठीक है। तो इसमें जो फील होगा इसमें चार नंबर फील होगा, ठीक है। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। A nibble is a group of bits, answer कौन सा हो जाएगा आपका, दो नंबर आंसर हो जाएगा चार, चार बिट्स इक्वल टू वन निबल होता है, ठीक। अब नौ नंबर क्वेश्चन दिया गया है ईपी रोम स्टैंड फॉर, यानी ईपी रोम का पूरा नाम क्या होता है। ईपी रोम का पूरा नाम होता है erasable programmable read only memory. हमने आपको बताया होगा जो क्लास किया होगा कि मेमोरी जो होती है वो टू टाइप का होता है, पहला होता है आपका प्राइमरी, दूसरा होता है आपका सेकेंडरी। और प्राइमरी मेमोरी के अंदर दो आता है, पहला आता है रैम, दूसरा होता है रोम। तो ये जो है ये रोम का ही भाग है। रोम थ्री टाइप का होता है, पहला होता है पी रोम, दूसरा होता है ई पी रोम, तीसरा होता है ई ई पी रोम। तो इसका आंसर ई पी रोम का पूरा नाम क्या हो जाएगा, erasable programmable read only memory, ठीक है। चलिए दस नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which device permanently store memory, कहता है कि इसमें कौन सा मेमोरी परमानेंटली स्टोर करता है, ठीक है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, रोम। रैम नहीं होगा, रैम कुछ देर के लिए डेटा रखता है, जब तक आपका लाइट रहेगी तब तक सेव कर दीजिएगा तो सेकेंडरी मेमोरी में चल जाएगा। लेकिन यहाँ जो पूछा है तो इस ऑप्शन के हिसाब से आंसर होगा आपका थ्री नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन में दिया गया है कि the full form of USB, यानी यूएसबी का पूरा नाम क्या होता है। तो यूएसबी का जो पूरा नाम होता है वो होता है आपका यूनिवर्सल सीरियल बस। क्या होता है, यूनिवर्सल सीरियल बस। तो आप टिक मार लीजिए जहां पे है, तो दो नंबर में आंसर दिया गया है, ठीक है। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन में दिया गया है the wrapping of of data and operation या function into single unit is known as encapsulation. क्या होता है ये, एनकैप्सुलेशन होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Thirteen number question, which memory device is generally made in semiconductor, मतलब कौन सा डिवाइस सेमीकंडक्टर से बनी होती है मेमोरी, तो वो आंसर हो जाएगा आपका रैम। रैम किससे बनी होती है, सेमीकंडक्टर से, ठीक है, अर्धचालक जो हम लोग बोलते हैं। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन है, assembler is used as a translator for. Assembler का काम क्या होता है, लो लेवल में कन्वर्ट करना, हाई लेवल को लो लेवल में कन्वर्ट करना, तो आंसर हो जाएगा आपका लो लेवल लैंग्वेज, ठीक।
पंद्रह नंबर क्वेश्चन दिया गया है object oriented programming employ dot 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 programming approach. तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बॉटम अप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, सोलह नंबर क्वेश्चन दिया गया what type of structure is the following. ये जो स्ट्रक्चर जो आप देख पा रहे हैं अपने स्क्रीन पे कि ये वाला जो आपका दिया गया है तो ये किसका है, देखिए ये फ्लो चार्ट का है। तो फ्लो चार्ट में इसका क्या काम होता है, इसका काम होता है प्रोसेस करना, किसी भी चीज़ को क्या करना, प्रोसेस करना। सीपीयू क्या करता है, सीपीयू का काम होता है प्रोसेस करना, नहीं प्रोसेसर जो हम लोग बोलते हैं। आंसर नंबर इसका चार हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है सत्रह number, classes in C plus plus R C P P R. तो इसका आंसर हो जाएगा यूजर डिफाइंड डेटा टाइप। क्या हो जाएगा ये classes C P P R क्या हो जाएगा, यूजर डिफाइंड डेटा टाइप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अठारह नंबर क्वेश्चन में दिया गया है in C P P member of a class are dot dot by default. तो सी प्लस प्लस में मेंबर है क्लास क्या होती है, वो होती है आपका प्राइवेट। क्या होती है, प्राइवेट होती है, ठीक है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है the binary system used power of. Binary number system में सिस्टम में जो पावर होती है यानी बेस होती है क्या कितना होता है, तो वो होता है आपका टू होता है। कितना होता है, टू होता है। तो एक नंबर इसका आंसर हो जाएगी, ठीक है। बीस नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, which part interprets program instruction and initiate control operation. तो ये क्या करता है, कंट्रोल करता है कौन, आपका कंट्रोल यूनिट करता है। कौन करता है, कंट्रोल यूनिट करता है, ठीक है। The section of the CPU that select, interprets and sees to the execution of program instruction is control unit. क्या हो जाएगा, कंट्रोल यूनिट, ठीक है। बाईस नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, example of open source operating system. इनमें से कौन सा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो लाइनक्स क्या होता है आपका ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ठीक। Which operate has high highest precedence, कौन है इसमें हाईएस्ट प्रीसिडेंस कौन है, ये आपका चार नंबर है प्लस प्लस। इसका मतलब होता है इंक्रीमेंट ऑपरेटर। कौन सा है, इंक्रीमेंट ऑपरेटर, ठीक है। चौबीस नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, controller of computer system transfer data from device to, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बफर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बफर बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि to start an input output operation device driver load appropriate register into device controller. क्या हो जाएगा इसका, डिवाइस कंट्रोलर हो जाएगा, ठीक है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि in computer subtraction in generally carry out out by कितना करता है, ये आपका टू कॉम्प्लीमेंट करता है। कितना करता है, टू करता है, ठीक है, टू कॉम्प्लीमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन में floating point representation is use to store क्या करता है, रियल इंटीजर करता है, इंटीजर नंबर को करता है। किसको करता है, इंटीजर नंबर होती है, रियल इंटीजर, ठीक है। फ्लोटिंग पॉइंट का मतलब होता है डिसिमल वाला। किसका मतलब होता है, डिसिमल वाला होता है। और डिसिमल जो होती है मतलब ये जो नंबर होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंटीजर नंबर बोलते हैं। कौन सा नंबर बोलते हैं, इंटीजर बोलते हैं। तो यहाँ फ्लोटिंग पूछा था कौन सा हो जाएगा, रियल इंटीजर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 28 नंबर क्वेश्चन है कि the technology used in manufacture of second generation computer. Second generation computer में किसका इस्तेमाल किया गया था? अभी तुरंत हम ऊपर में बताए हैं। तो सेकेंड जनरेशन में हम लोग किसका इस्तेमाल किया है? ट्रांजिस्टर का करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं 29 नंबर क्वेश्चन में कि the time taken in initiate a transfer is called disk. क्या होती है? डिस्क, ठीक है। 30 नंबर क्वेश्चन में दिया गया है कि what will be the output of the following condition statement A बराबर 10 greater than equal to 10, interrogative mark दिया गया है एक सौ अनुपात टू सौ दो सौ। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, इसको निकालना पड़ता है, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, फिलहाल इसको याद रख लीजिएगा, इसका आंसर हो जाएगा 100, ठीक है। How many kind of element can an array have, मतलब क्या होता है कि एरे जो होती है उसमें कितने एलिमेंट uh, होता है, ठीक है। तो इसमें कितना होता है आपका, ऑल ऑफ the देव हम सेम, मतलब कैरेक्टर टाइप का भी होता है, इंटीजर टाइप का भी होता है, नहीं कैरेक्टर और इंटीजर दोनों होता है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, 4 नंबर हो जाएगा। ये सब चीज़ जो है ना आप लोग क्लास 12 में हम लोगों को आप, आ, हम लोग आपको क्लास करवाएंगे, टोटल पूरा सी प्लस प्लस हम कवर करवाएंगे आपको, ठीक है। इसी चैनल पे RBS computer education पे ही पहले आप लोग एग्जाम दे दीजिए, एग्जाम के बाद 4-5 दिन रेस्ट कर लीजिएगा, उसके बाद हम आपको क्लास करवाएंगे यहाँ से बिल्कुल इजी लैंग्वेज में आपको, ठीक है। चलिए 32 नंबर क्वेश्चन की बढ़ते हैं कि a one decimal dimensional array is always considered as. तो वन डायमेंशनल एरे जो होती है वो हमेशा किसमें होती है, सीक्वेंशियल और लीनियर दोनों में होती है। तो आंसर नंबर कौन सा हो जाएगा, 3 नंबर हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, which C plus plus function is used for finding absolute value, तो वो हो जाएगा फैब्स। कौन सा हो जाएगा, फैब्स हो जाएगा, ठीक है। कुछ कुछ क्वेश्चन है जो आपको खुद याद रखनी पड़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं 34 नंबर क्वेश्चन में, a computer program that convert assembly language to machine language, कौन करता है, वो असेंबलर करता है। कौन करता है, असेंबलर करता है, ठीक है। 35 नंबर क्वेश्चन है, loading the operating system file into main memory is called booting. क्या बोलते हैं उसको हम लोग, बूटिंग बोलते हैं, ठीक है। 36 नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, which one is a impact printer, तो एक इम्पैक्ट प्रिंटर कौन सा है, तो हम लोग डॉट मैट्रिक प्रिंटर को हम लोग कौन सा बोलते हैं, इम्पैक्ट प्रिंटर बोलते हैं, ठीक है। The pointing device among the following is, pointing device देखिए माउस जो होती है, माउस एक तरह का पॉइंटिंग डिवाइस है, क्योंकि पॉइंटर बनता है, बन रहा है ना पॉइंटर, तो पॉइंटर बन रहा है। तो यहाँ ऑप्शन में दिया गया है जॉयस्टिक, तो जॉयस्टिक भी माउस का ही टाइप है, तो आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, जॉयस्टिक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 38 नंबर की B to F hexadecimal number दिया गया है, तो आपको ऑक्टल में कन्वर्ट करना है। तो इसको करने के लिए हल करना पड़ेगा, थोड़ा सा हम हल कर देते हैं इस जगह, ठीक है, कि बी टू एफ है तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इसको बाइनरी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जैसे बी टू एफ है तो बी का कितना होता है, तो बी का जो होता है वो बी का जो वैल्यू होती है वो होती है ग्यारह। कितना, देखिए हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम जो होती है उसका बेस होती है सोलह, जीरो से लेके नौ तक किसमें होती है, डिजिट में होती है, और दस से लेके पंद्रह तक जो होती है वो ए बी सी डी में होती है, ठीक है। तो यहाँ बी है, ये टेन का होता है ए और इलेवन जो होती है उसका होता है बी, ठीक है। तो यहाँ कितना है आपका बी है, तो बी का कितना होता है आपका इलेवन होता है, तो ये इलेवन हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ दिया गया है कितना टू, ठीक है, टू तो टू ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये टू सही है। उसके बाद एफ दिया गया था, एफ का कितना होता है, एफ का होता है आपका पंद्रह होता है, कितना होता है, पंद्रह होता है। अब वन वन जो दिया गया है तो इसका बाइनरी निकालिए, वन वन का बाइनरी कितना होगा, इसका बाइनरी मतलब इलेवन जो है ये डिसीमल में है, ठीक है, इसका बाइनरी निकालना है, तो वन वन का जो बाइनरी हो जाएगा आपका, नहीं इलेवन का जो बाइनरी हो जाएगा, दो से इसको भाग दीजिए, तो दो पंचे कितना होता है, दस होता है, शेषफल कितना बचता है, एक बचता है, ठीक है। फिर भाग दीजिए दो से, तो दो दूना कितना होता है, चार होता है, शेषफल कितना बचता है, एक बचता है। फिर इसको दो से भाग दीजिए तो दो एक दो, शेषफल कितना बचा, जीरो बचा। तो इसका मतलब हुआ वन जीरो वन वन, तो इसका कितना निकला, वन जीरो वन और वन, ठीक है। और टू का जो निकलता है, अगर टू को निकालिएगा तो यहीं से निकाल लीजिए, टू को अगर निकालना है टू से टू में भाग दीजिए, तो टू एक टू और शेषफल जीरो, तो इसका कितना निकल जाए, निकला वन और जीरो, ठीक है। अब बचा आपका पंद्रह, तो पंद्रह का जो निकालना है तो पंद्रह का हम निकाल लेते हैं, कितना हो जाएगा पंद्रह का, तो पंद्रह का जो हो जाएगा भाग दीजिए दो सत्ते चौदह, शेषफल आपका कितना बचा, एक बचा। फिर भाग दीजिए दो से, दो तिया, तो दो तिया कितना हुआ, छः हुआ, शेषफल कितना बचा, फिर फिर एक बचा। फिर इसको दो से भाग दीजिएगा तो दो एक का दो, शेषफल कितना हुआ वन, तो इसका निकला कितना पंद्रह का वन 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 वन, ठीक है, इतना लिख देना। उसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको आराम से इसको सजा देना है। इससे पहले लिखना वन, फिर लिखना जीरो, ठीक है, फिर वन, फिर वन लिख दिए। उसके बाद इसको लिखना है, देखिए इसमें कितना डिजिट है, फोर डिजिट, इसमें कितना डिजिट है, फोर डिजिट, इसमें कितना है, दो है, तो आगे में लगा दीजिए जीरो, तो कोई दिक्कत इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आगे जीरो लगाने से क्या होता है, उसका मान चेंज नहीं होती है। तो आगे मैं यहाँ दो जीरो लगा दिए यहाँ पे, उसके बाद फिर वन जीरो है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया वन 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 और वन। अब क्या करना है, इतना कर लिए, ये मेरा निकल गया बाइनरी में, अभी ये हल नहीं हुआ है। अब क्या करना है, अब इसमें आपको करना ये है कि थ्री थ्री का पेयर लगा लीजिए इसको। चलिए हमने थ्री थ्री का पेयर लगा लिया, कितना का पेयर लगाना है, थ्री थ्री का आप क्या कर लीजिए, इसमें पेयर लगा लीजिए।
थ्री थ्री का पेयर लगा लीजिए आप, ध्यान से देखिएगा इसको, एग्जाम में आएगा ये सब, ठीक है। थ्री थ्री का पेयर लगा लीजिए। अब क्या करना है, थ्री थ्री का पेयर निकालने के बाद आराम से आप वन ज़ीरो वन ऐसे लिख लीजिए, फिर वन डबल ज़ीरो लिखिए, वन डबल ज़ीरो लिख दिए, फिर लिखिए one zero one, one zero one ये लिख दिए, फिर लास्ट में वन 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 ये लिख दीजिए। ये फिलहाल अभी बाइनरी में, अब इसको क्या करना है, डिसीमल में निकालना है। तो इसको डिसीमल में निकालने के लिए एक ठो हम बताते हैं, फिर आप लोग निकाल लीजिएगा। तो मान लिया जाए वहाँ देखिए वन, यहाँ ज़ीरो, यहाँ पे वन, मल्टीप्लाई कितना से करना है, टू से करना है। मल्टीप्लाई कितना से करना है, टू से करना है। मल्टीप्लाई कितना से करना है, टू से करना है। शेष उस पर पावर लगा दीजिए जीरो वन टू, ठीक, दो दूना कितना होता है चार, प्लस शेषफल, अच्छा टू इन टू पे power one equal to two, two into zero equal to zero, इसमें हो गया टू पे power zero equal to one, one Guna one equal to one, तो चार और एक कितना हुआ पाँच, तो इसका कितना निकला पाँच, इसका पाँच निकलता है, ठीक है, इसका निकला कितना पाँच, और वन जीरो जीरो का निकलता है चार, आप लोग निकाल लीजिए उसी मेथड से, और वन जीरो वन का निकलता है पाँच, और वन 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 का निकलता है सात। अब बराबर दे करके पहले लिखिएगा फाइव, फिर लिखिएगा फोर, फिर लिखिएगा फाइव, फिर लिखिएगा सेवन। तो अब देखिए ये निकला आपका ऑक्टल में, ठीक है, ये पहले आपका दिया गया था हेक्साडेसिमल में यहाँ पे, अब निकला ये ऑक्टल। तो अब ढूंढिए ऑप्शन में कहाँ है फाइव फोर फाइव सेवन कहाँ है, तो यहाँ दो नंबर है, तो आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, दो नंबर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। डीबीएमएस का पूरा नाम क्या होता है, डीबीएमएस का पूरा नाम होता है database management system, A number answer हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, two S complement of a binary number is calculated by, कौन सा हो जाएगा, adding one to its ones complement, दो नंबर आंसर हो जाएगा। तो ये चालीस क्वेश्चन जो दिया गया था ये एमसीक्यू टाइप का था, ये छः सेट टोटल दिया गया है, आपको हम छः सेट हल करवाएंगे। अभी फिलहाल वन सेट करवाए, वीडियो थोड़ा लंबी होगी, स्किप नहीं कीजिएगा नहीं तो समझ में नहीं आएगी, ठीक है। आराम से छः सेट को देख लीजिए, किसी एक सेट से जरूर आपको आएगा, छः सेट में से कोई एक सेट आपको एग्जाम में देखने को मिलेगी, काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है वीडियो, ठीक है, इसलिए आप लोग इसको आराम से देखिए, दोस्तों वगैरह सबको शेयर कीजिए, क्योंकि यहाँ कोई कंपटीशन नहीं हो रही है, सबको पास करना है, ठीक है। तो फिलहाल मुझे इजाज़त दीजिए, तब तक के लिए।